दोस्तों एन्र इस्ट्डियों आपका स्वागत है अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिजीगा दोस्तों हम लोग देवता के वारें बात कर रहे थे राजिस्तान की लोग देवता तो आज बात करने वाले हैं तली नाजी के बारण तो तलिनाजी को और किस नाफ से जाना जाता है गोगा देव राठोड यानि ये राठोड बन से थे और इनको औरन के देवता भी कहा जाता है क्या कहा जाता है औरन के देवता ठीक है ये सेरगड जोधपूर के राजा थे कौन तलिनाजी कहा के राजा थे सेरगड जोधपू तो यह जोदफrif की रजाज के राजा थे और इनके अगर गुरु की बात की जाए तो जलन दरनात इनके गुरु थे, इनके तरलीनाजि के गुरु जलन दरनात, और मुख्य मंदिर की बात किया तो पांचोटा जालोर के अंदर इनका क्या है मुख्य मंदिर है का है पांचोटा जालोर के अंदर इन्हें ओरन का देवता भी कहा जाता है किसका कहा जाता है औरन का देवता भी कहा जाता है अब बात आती है यह साब की ओरन क्या होता है तो ओ लेटों ने लिकेंव कोनों दोए तो ये जो इस्तान केला था ये ओरन केलाता है तो इनका देव तक आता है और इनका जो मंदिर है या मुख्य मंदिर पांचोटा जालोर के नदर है और यह शेयरगड जौदपूर के क्या थे एजर आ जाते चलेगा अगरा बाद करते हैं और यह सेरगर्ड जोदपुर के रजहाता थे इनके गुरु का नाम जरन्दरनाथ था मुख्य मंदिर इंका पांचो TCP जरोर के अंदर है और इने औरन का देफार कहा जाता है मंदिर के आसपात छोड़ी गए को नदे कहा जाता है चलेगे दोस्तों आगे बात करते हैं बिगा जी तो कौन थे बिगा जी इनके बारे में बात कर लते हैं तो बिगा जी का मुख्य मंदिर कहा है बिगा जी का मुख्य मंदिर है रीडी विकानेर के अंदर है और गायों की रक्षा करते हुए ये सईद हो गये थे वीर गति को प खेतला जी का मुख्यमंदिर स्वनाना पाली के अंदर है और इनका जो मेला लगता है चेत्र सुक्ल एकम को इनका मेला लगता है यहां पर हकलाने वाले बच्चों का इलाज होता है जो बच्चे हकलाते हैं उनका यहां पर इलाज किया जाता है तो कियाद हो जाएगा चलेगा बात कर लेते हैं वापस एक बात के वही बीगा जी कौन थे तो बीगा जी का जो मुख्य मंदर है रीडी बीकानेर के अंदर है यह गायों के रक्सा करते हुए वीर गति को प्राप्त हो गये थे और यह जाट समाज के यानि जाकर समाज के होता है चलेगा आगे बात कर लेते हैं हरी राम जी तो कौन थे हरी राम जी तो हरी राम जी की बात करते हैं तो हरी राम जी का मुख्य मंत्र का है जोरडा नागोर के अंदर का है जोरडा नागोर के अंदर इनका मंदिर है और इन्हें सर्प्रक्षक देवता भी का जाता है और मेला जो वड़ता है वो बादरपद सुक्ल पंच्वी कब बादरपद सुक्ल पंच्वी को इनका मेला लगता है हरी राम जी का मंदिर में सापी की बांबी की पूजा की जाती है बांबी क्या होता है साप का बिंग ठीक है तो मंदिर के अंदर साप की जो बंबी होती है उनकी पूजा की जाती है हरी राम जी के मंदिर के अंदर साप की बंबी की पूजा की जाती है ठीक है यह आप द्यान रखें चलेगा अगर बात करता है चलेगा आगले आते हैं जरडा जी ना कौन है जरडा जी तो पाबुजी के बतिजे थे जरडा जी ठीक है पाबुजी के बतिजे थे जरडा जी जिंद्राव खेंची यानि जाहिल का राजा था जिंद्राव खेंची इसको मार कर अपने पिता वो चाचा की हत्या का बदला लिया था जर्डा जी ने ठीक है पाबुजी से पाबुजी से यूद करते हुए जिंद्राव खेंची से यूद करते हुए पाबुजी सहीद हो गया थे तो उसी का बदला लिया था जर्डा जी ने जैल का राजा था इसको जिंद्राव खेंची को मारा गया था किसके द्वारा अपने पिता हो चाच्छे का बदला लिया था, इनोंने कि इन्हें जर्डणा जिन। क्यूंकि जर्डणा जी निजी कि बती देट. आगे बात करते हैं, इनका के मंदिर मन्द है, इनका मंदिरो में ल के राद है, को लूमणण गाउ जोथपूर थे लिस्वाइन। और कोलमन जावन जौतपुट कहा जाता है यहां कि देवता कर लादेव का जता है यहां से वापस चलिए का जासर शुरू क्या वहीं से शुरू करता है ना तल्यना जी की अमने बात की थी तो गोगा देव राठोड का जाता है और उनके देवता कहते हैं जोत्पुर में यह जोत्पुर के राजा थे इनके गुरु जलंदर नाथ थे और मुख्या मंदिर पांचटा प्राप्थ होए और जाटो के देवता या जाकर समाज की देवता है के इतला जी की बात करें तो सोनना पाली के अंदर इनका मंदिर है और चत्र सुक्ल एकम को मैला लगता है अकलाने वाले वाच्चो का इलाज किया दाता है हरी राम जी का मुख्य मंत्री जोर्डा जो कि जाहिल के रजा था इसको मार कर अपने पिता वाचाचा की हित्या का पदला लिया था जर्डा जी ने इनके बंदिर के बात करें तो कोलुमंड गाउं जोटपुर के अंदर है और सिंबुदड़ा विकरनर के अंदर इनका मंदिर है इन्हें रूप नाजभी कहा जात है और हिमचल प्रदेश में इन्हें बालक नात कहा जाता है चले के दोस्तों आज हमने लोग देवतों के बात की और जो बचे हुए लोग देवता है उनके बारे में हम अगले वीडियो में चर्चा करेंगे आपको वीडियो कैसा रहा बिल्कुल कमेंट करके जरूर बताए चाहले तो मारस को ब